धारा 370 को हटाये जाने से पहले परशासन ने पूरी तरह से law and order को maintain करने के लिए धारा 144 जो जम्मू कश्मीर के कई जिलों में लगाई थी और इसके साथ साथ internet services को बंद किया था ताकि जो शरारती तत्व हैं वो किसी तरह का social media पर जो है वो महोल को खराब करने की कोशिश न पूटना शुरू ही हालात पूरी तरह से समाने होने लगे और उसके साथ स्कूल कॉलेजिस को भी खोला गया और उसके बाद 13 दिन के बाद जम्मू संभाग के पांच जिलों में internet services को दोबारा से रिस्टोर किया गया लेकिन 36 गंटे के बाद ही internet services को स्नैप्ड किया गया द पर शासर ने एक बार फिर से internet services को बंद कर दिया लेकिन अब दो दिन हो गया है दोबारा से internet services को बंद किया हुए लेकिन उसके बाद भी दो दिन जिससे आवाओं का बजार गरम रहा जम्मू में ये सुना गया कि पेट्रोल पंप्स पर भारी रच देखा गया पेट्रोल को बंद कर दिया है उसे के साथ सांबा में भी थोड़ा सा वाक्या पेश आया अवाफ हैलाने के बाद की सांबा में भी पेट्रोल पंप्स जो है वो बंद कर दिये गए हैं लेकिन लगातार गलत मेसेज जो है वो दिये जा रहे थे और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि उच्च देना चाहते हैं कड़ा संदेश देना चाहते हैं और क्या अपील वह जो है वह आम जंता से करना चाहते हैं सर बहुत-बहुत स्वागत है जेके मीडिया में आपका लगातार जिससरह से धारात 370 को हटाने से पहले जो एहतियात बरते गए पूरी तरह से जो है वह एक सफलता परशासन को मिली किस तरह कोई महोल बिगड़ा नहीं लेकिन अवाओं का बजार गरम था अवाएं लगतार फलाई जा रही थी उसके बाद हालात समाने हो लेगे टूजी सर्विसिस जो है वो इंटरनेट सर्विसिस रिज्यूम की गई लेकिं 36 गंडे के बाद बंद कर दी कि अवाएं लगतार फलाई जा रही थी क्या कहना चाते हैं सोच बेरे इसके बारे कि ऐसा है पांच तरीक को यहां पे हमने 244 नाफिस करी थी और उसके साथी स्कूल कालेज भी हमने अतियादन बंद कर रहे थे लेकिन इन जो पांच दिनों में भी जो हमारे यहां पूरी शांती बनी थी स्कूल कालेज ही बन थे मार्केट खुली थी गाड़िया चल रही थी पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी चल रहा था और किसी किसम की भी कोई दिक्कत नहीं थी इसको देखते हुआ हमने दास्तरी को रिव्यू करके स्कूल कालेज भी खोले और 144 भी हटा ली तो लोग समझ गए था तो हमारा तो यहां पूरी शांती बनी हुई है लेकिन इसके साथ साथ जिससे आपने पेट्रोप्रों के बात की सामा में यह चीज देखे गई और इसके बाद यह एक असमंजस की सिती जो है वो सामा में पैदा की इस तरह के रिमर्स जो आ रहे हैं कभी किसी ने कहा कि राज़ोरी में यह हो रहा है जम्मू में यह हो रहा है क्या आपको ने लगता कि यह जो शरार्ती तत्वी इस तरह के संदेश फैला रहे हैं एक अमन भाईचारे का महूल खराब करने की कोशिश की जा रही है देखिए ऐसा है आपके मादम से मैं अपने आपको लगता है कि किस तरह की कारवाई की जाएगी आने वाले दिनों में अगर इस तरह की कोई इंसिडेंट सामने आते हैं देखिए ऐसा एक इंसिडेंट जो पहले सामने आया था आपको याद होगा उसके ओपर हमने एक F.I.R. भी लगाई थी तो आगे भी कोई करेगा तो सकती से प्रशासन। उससे निपटेगा यानि प्रशासन पुरी तरह से त्यार है इंप बातों को निपटने के लिए हम पूरी सकती से पेश आएंगे अगर कोई अफ़वा फेलाएगा तो चलिए सर एक चीज़ मैं आकरी में यह जानने की कोशिश करूंगा कि जस तरह का महोल जो बिगाडने की कोशिश की के शिरारती तत्व हो रहा है लेकिन महोल पूरी तरह से ठीक है सब लोग अच्छे से रह रहे हैं क्या आमन भाईचारे का संदेश जो है वो आप जेके मीडिया के मादिया के देना जाए है यहां के लोग जो हैं बड़े समझदार हैं ला करता है तो उसके उपर सक्त एक्षिन लिया जाएगा सक्त कारवाइग की जाएगी और उसके साथ-साथ आपने कल भी देखा जम्मू में किस तरह से एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया लगातार फेक खबरे फेक संदेश जो है वो फैलाने की कोशिश की जा रहे थी एक ऐसी धारना बनाई जा रही थी कि जम्मू कश्मी में महौल खराब है लेकिन उच्चे दिकारें ने ये बिल्कुल साफ कर दिया है कल भी जम्मू में अगर देखा जाए तो प्रेस कॉन्फरेंस जो है वो जॉइंट प्रेस कॉन्फरेंस की गई डिसी जम्मू और एससपी की जाएगी और अपील भी इन्होंने की है कि आपसी भाईचारे और अमन के साथ रहें और जम्मू कश्मीर का महौल जो है वो पूरी तरह से शान्थ है लेकिन जिस तरह से दो दिन पहले जो इंटरनेट सर्विसिस रिजूम की गई थी जम्मू के पांच जिलों में वो स्न आए जा रही हैं बजार जिस तरह से अवाओं का गर्म है तो इस पर बिलकुल भी ध्याना दे सब कुछ जो है महौल पूरी तरह से शान्थ है आम जिंदगी जो है अब पूरी तरह से पट्री पर लोट आई है तो फिलहाल के लिए रिशिक जूरिया जेके मीडिया के लिए झाते बिल्दाए तरह से वोग जला से अजयर है मैं जबतार जब